मध्य प्रदेश में कई दिनों से बारिश नहीं हुई जिसकी वजह से फसले खराव हो गई है क्रशी मंतरी कमल पटेल ने वीडियो संदेश जारी कर किसानों से चिंता ना करनी की अपील की अलप वर्षा के कारण किसानों के समक्ष जो पानी का संकट खड़ा हुआ है उसके लिए सरकार भरसक प्रयात कर रही है भगवान भोलेनाते से भी हमने प्राथना की है मुझे विश्वास है कि प्रदेश में शीग्र महादेव की क्रपा से बारिश का दौर शुरू होगा और प्रदेश में जो इस वार अच्छी फसल आई है वो फिर लहर आईगी और यदि इस बीच में पानी का संकट उस्पन होता है तो सरकार उसके लिए भी जरूरी इंतिजाम करेगी नमस्कार किसान भाई और बेहनों भारती जंदा पार्टी की सरकार गाउं गरीब और किसानों की सरका है माजी प्रधानमंति दरहिंद मोदी जी और मुक्मति सिहना जी के नहीं हम हाँ समय पिसानों के साथ खड़े हैं अभी सोया बिंकी फसल बहुत अच्छी है धान भी बहुत अच्छा है लेकिन लगाताल पारिस नहीं होने के कारण फसल सूख रही है हमने भगवान भोले ना से प्रात्ना की अब इसे किया है कि पारिस हो जाए लेकि फिर भी सिंदा करने के आउशक्ता नहीं है इंदर दोधा की प्रसंद होंगे और दूसरा हमने तवारे हैं से पाली चुड़ाया है अज 700 तुषिक पाली निर्वदापुरम के लिए धान के लिए चुड़ा गया है आउशक्ता पढ़ेगी तो माने मुक्रमति जी से चर्चा करके संकुन लिले के लिए भी पाली चुड़वाएंगे हमें पूर किसान की शती राष्टी शती है और सरकार किसानों के साथ है उसलिए कोई भी किसान भाई धबराये नहीं चिंता ना करें आपकी एक एक डाले की शती की पूर्थी हम करेंगे यह मिस्वार पिला रहे हैं मानि प्रधान मंति दरिल मोदी जी मुक्रमति शिव्दाजी के नहत प्रधान मंति शती की पूर्थी गरेंगी अर्भी सी चेचारो बदल मिमाई ओइनास है रबिंदरनात टैगोर युनिवर्सिटी अन्लॉकिंग पोटेंशिल आप देख रहे हैं डखल न्यूज